तो यहाँ पर सभी बच्चों के लिए बहुत अच्छी खबर है, जो बच्चे class 10th में हैं, क्लास ट्वेल्थ में हैं, सभी बोर्ड एग्जाम वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छी खबर है। अच्छी खबर ये है आप सभी के लिए कि आप सभी को शायद ना पता हो, फिर कुछ बच्चों को पता भी है कि अगर आप चाहते हैं तो आप अपने बोर्ड रिजल्ट को इम्प्रूव कर सकते हैं। मान लीजिए आपके कुछ मार्क्स कम रह गए, अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। एक साल आपको लेना पड़ता है, ड्रॉप लेते थे बच्चे, और अगले साल फिर से एग्ज़ाम दे सकते हैं, चाहे आप class 10th में हैं, ट्वेल्थ में हैं। ट्वेल्थ के बाद आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, टेंथ के बाद अगले साल एग्ज़ाम देकर अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। ये एक CBSE में रूल होता है कि बच्चे चाहते हैं तो रेगुलर भी दे सकते हैं, प्राइवेट भी फॉर्म भर सकते हैं और अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर जो इंप्रूवमेंट एग्जाम बच्चे इस साल दे रहे हैं, और अगर किसी बच्चे को देना है तो उसे एक साल लेना पड़ता था, यानी कि एक साल उसे छोड़ना पड़ता था, बीच में गैप लेना पड़ता था, वो कॉलेज में नहीं जा सकता था ट्वेल्थ के बाद या फिर टेंथ के बाद इलेवंथ नहीं कर सकता था, बीच में उसे एक साल ड्रॉप करना पड़ा, तभी वो इंप्रूवमेंट एग्जाम दे सकता था। यहाँ पे एक नया रूल आ रहा है, जो नई पॉलिसी आ रही है उसके अंडर CBSE क्या करने वाली है, आप सभी को उसी साल के अंदर एक चांस देगी कि आप अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। पर यह ध्यान रखना है आपको कि ये जो होगा सिर्फ एक ही सब्जेक्ट के लिए होगा, यानी कि अगर कोई बच्चा चाहता है, मान लीजिए कोई ट्वेल्थ में बच्चा है, वो अपने मार्क्स बढ़ाना चाहता है, उसके मार्क्स कम रह गए, तो वो एक सब्जेक्ट में मार्क्स बढ़ा सकता है, इंप्रूवमेंट एग्जाम दे सकता है उसी साल जिस साल उसने ट्वेल्थ कंप्लीट करी है उस साल दे सकता है, क्योंकि जो कंपार्टमेंट एग्जाम होता है एक दो महीने बाद उसके अंदर वो बैठ सकता है और अपने मार्क्स को बढ़ा सकता है। पर ये सिर्फ एक ही सब्जेक्ट में कर सकता है, जबकि जो पहले रूल्स है, जो ओल्ड रूल्स है इंप्रूवमेंट एग्जाम में, उसमें आप कितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम दे सकते हैं, अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। तो अगर किसी बच्चे को एक से ज़्यादा में देना है तो उसे तो एक साल लेना पड़ेगा, एक साल छोड़ना पड़ेगा, एक साल ड्रॉप लेना पड़ेगा, तभी वो अपने मार्क्स को साल में बढ़ा सकता है। यानी कि पाँच में, चार में, तीन में देना है, दो में देना है, तो आपको एक साल ड्रॉप करना पड़ेगा। अगर आपको एक में ही देना है तो आप उसी साल दो तीन महीने जो बाद जो कंपार्टमेंट एग्जाम होगा उसमें बैठ सकते हो अपने मार्क्स को। अगर आपके मार्क्स बढ़ जाते हैं तो आपको एक सेपरेट मार्कशीट मिलेगी जिसके अंदर सारे जो सब्जेक्ट होंगे वो कंबाइंड मार्कशीट होगी। कंबाइंड मार्कशीट का मतलब है कि आपकी एक ही मार्कशीट आएगी, उसके अंदर आपके बड़े जो अपने बेटर वाले मार्क्स होंगे, अगर आपके इंप्रूवमेंट एग्जाम में मार्क्स बढ़ जाते हैं उसी साल, तो आपके जो सब्जेक्ट में मार्क्स बढ़े हैं वो आपको मार्क्स दिखेंगे, एक नई मार्कशीट आएगी उसके अंदर वो सारे सब्जेक्ट होंगे, आपको पुराने वाली मार्कशीट यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जबकि इंप्रूवमेंट एग्जाम के जो पहले वाले रूल्स हैं, ओल्ड रूल्स हैं, उसके अंदर दो मार्कशीट मिलती है और दोनों को यूज़ करना पड़ता है। तो ये जो ओल्ड रूल्स होंगे उन पर लागू होंगे। जो बच्चे एक से ज़्यादा में इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं उनको तो एक साल लेना पड़ेगा और पुराने वाले रूल्स को ही फॉलो करना पड़ेगा। पर अगर आप एक में देना चाहते हैं तो आपके लिए नया रूल आने वाला है और ये इसी साल हो सकता है, यानी कि हो सकता है कि 2021 के अंदर ही जो बोर्ड एग्जाम होने वाले हैं इसके बाद आपको चांस मिले अपने एक सब्जेक्ट में अपने मार्क्स बढ़ाने का। तो सभी बच्चे अपने मार्क्स बढ़ा सकते हैं, कंपार्टमेंट एग्जाम में बैठ सकते हैं। और एक अच्छी ही बात है, आप किसी भी एक सब्जेक्ट में मान लीजिए आपके कम रहेगा तो आप उस सब्जेक्ट का इंप्रूवमेंट एग्जाम ज़रूर दें ताकि उसमें आपके मार्क्स बढ़ सकें। तो आप सभी को ध्यान रखना है इस चीज़ का, और दोनों में से आपको बेटर ले जाएंगे, यानी कि अगर कम भी हो जाते हैं तब भी आपके पहले वाले माने जाएंगे, यानी कि कोई नुकसान नहीं है। आप एग्जाम अगर इंप्रूवमेंट का देंगे तो उसमें कोई नुकसान नहीं होगा, अगर कम मार्क्स भी आते हैं तब भी आपके पहले वाले ले लिए जाएंगे। तो एक अच्छी खबर सभी बच्चों के लिए जो बच्चे टेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताएं, जो भी बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं सबके साथ शेयर करें। आपको समझ कोई कमेंट कर सकते हैं, कोई भी आपको नोटिस बात करेंगे।